हेलो एब्रिवन आज मैं बनाने वाली हूँ सिरुफ पांच मिनिट में बनने वाली बच्चों की फेवरेट मैंगो जेली रेसिपी काफी असान है पसंद आये तो लाइक शेर करेगा शुरू करें आम की जेली बनाने के लिए मैंने एक पका हुआ आम ले लिया है दो से तीन बार इसे पानी से धो लिया है धोने के बाद अब इसका जो पल्प है इसे मैं निकाल लूँगी आम का पल्प निकालने के बाद अब मैंने एक ब्लेंडिंग चार लिया है और इसमें इस पल्प को ढाल देना है ताकि मैं इसे ब्लेंड कर सकूँ साथी में एक कप दूथ और एक चुठाई कप चीनी चीनी को आप अपने टेस्ट के हिसाप से कम ज़ादा कर सकते हैं अब इसे मैं ब्लेंड करने वाली हूँ गेकिए इसे ब्लेंड कर लिया है अब मैंने एक बारीक जाली वाली चन्नी ले ली है और इसमें एक पार इसे छान लेती हूँ ताकि इसमें कोई लंस हो तो वो निकल जाए या चंक्स रह गए हूँ आम के क्योंकि जब हम जैली बनाते हैं तो उसमें किसी भी तरह के कोई चंक्स या लंस नहीं रहने चाहिए इससे जैली आपकी बिल्कुल स्मूद नहीं बनेगी मैं देखिए मैंने इसे चान लिया है अब मैंने लिया है कॉन फ्लार तो कॉन फ्लार मैंने लिया है लगबग एक चुठाइक कप और साथ में एक चुठाइक कप xi दूध लेक आ है और इन डोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है और ये देखिए मेरा ये मिक्षर तयार हो चुका है कॉन फ्लार का अब मैंने फ्लेम ओन करी है और इसमें रख दिया है एक बरतन और इसमें डाल दिया है जो मैंगो का पल्प हमने छानके रखा है अब इस पल्प को मीडियम फ्लेम पर लगबक दो मिनट टक में पकाऊंगी दो मिनट में ही इसमें हलके हलके बबल्स भी आने शुरू हो जाएंगे और हलका सा ये पक भी गया है अब इसमें मैं मिलाने वाली हूँ ये कॉन फ्लार कॉन फ्लार बहुत ही जल्दी से नीचे बैठ जाता है लीकवर में जब भी आता है पानी है या फिर डूध है तो उसे हमेशा मिक्स करके ही डालना चाहिए तो मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है अब एक हाथ से मैं इसे डाल रही हूँ और दूसरे हाथ से मैं कॉन अब चला रही हूँ ये जरूरी है step क्याब कुकि अगर हम इसे कंटिनो नहीं चलाएंगे तो इसमें lumps पड़ जाएंगे या गुठलिया पड़ जाएंगी और फिर वो हमारी jelly स्मूथ नहीं बनेगी अगर जादा मीठा हो गया हो तो फिर खटा मीठा हलका टेस्ट हो जाता है तो इसलिए मैंने निम्बू का रस मिला दिया है और अब इसे बढ़िया सा मिक्स कर लेना है ताकि सब जगे पर निम्बू का रस एक सार हो जाए और हमारी ये जैली बिल्कुल बढ़िया सा बनके देखिए तयार हो गई है और मैंने अब फ्लेम को बन कर देना है देखिए बढ़िया सी हो गई है अब मैंने यहां कुछ मोल्ड ले लिये हैं अपनी पसंद के हिसाब से आप जिसमें भी इसे सेट करना चाहें वैसे मोल्ड ले सकते हैं और मैंने हैं कुछ रंग भी रंगे मोड लिये हैं कि अलग लग तरह की जैली बन के आएगी तो उसमें अब मैं इसे भर लूँगी और हलका सा टैप टैप कर देना है कोई बबल्स हों तो वो भी निकल जाएंगे और फिर हमें इसे एक घंटे के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रख देना है एक घंटा हो चुका है फ्रिज में इसे रखे हुए और अब हम इसे पलट करके निकाल देंगे और ये देखिए हमारी बढ़ियासी जैली बनके तयार हो चुकी है टूटी फूटी से मैंसे कर लेती हूँ कार्णिश तो ये देखिए बच्चों की फेवरेट मैंगो जैली या मैंगो पूडिंग तयार हो चुकी है सिर्फ पांच मिनिट में इस रेसिपी को बनाईए और अपने बच्चों को खुश करिए कैसी लगी रेसिपी बताईएगा पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करिएगा जो न्यू है तो चैनल को सब्स्राइब कर लीजीगा नदे नेक्स वीडियो में तब तकिली बाइब बाइ